आज अच्छी तेजी दिखा रहा है 62,800 रुपए के ऊपर। चांदी की बात करें तो 75,700 के ऊपर चांदी पहुंच चुकी है। अच्छी तेजी आज गोल्ड और सिल्वर दोनों ही काउंटर में दिख रही है। ब्रेंट क्रूड वापस से $80 के पार निकल चुका है। ओपेक से अब अंगोला बाहर हो जाएगा। उन्हें लग रहा है कि उनके इंटरेस्ट के लिए यह सही नहीं है, उन्होंने बाहर होने का फैसला किया है। यूएस में रिकॉर्ड उत्पादन के बाद भी क्रूड में तेजी है, क्योंकि लाल सागर से शिपिंग को लेकर जो चिंता है उससे यहां पर सपोर्ट मिल रहा है। लेकिन एक अहम खबर यह है कि MCX natural gas के ऑप्शंस में रिकॉर्ड टर्नओवर देखने को मिला है। 20 दिसंबर के जो आंकड़े हैं जो एक्सचेंज की तरफ से जारी किए गए थे, उसमें 20 दिसंबर को सिर्फ 39,167 करोड़ का turnover of natural gas options में देखने को मिला था। एक बड़े वॉल्यूम के साथ अब यहां पर कारोबार होने लगा है, क्योंकि ये कैश सेटल कॉन्ट्रैक्ट है क्रूड और natural gas का। इससे यहां पर एफपीआईज की भागीदारी भी बढ़ रही है और उसका फायदा मिल रहा है। चलिए, कुछ अहम खबरें थी, लेकिन अब सीधा रुख करते हैं गोल्ड और सिल्वर पर। बीरेन जी, आप बताइए क्या लग रहा है आपको गोल्ड और सिल्वर में यहाँ से क्या करें, ट्रेडर्स के लिए क्या सलाह है, ये तेजी टिकेगी?
शॉर्ट टर्म बाउंस आ सकता है। नॉर्मली नाताल के समय ईयर एंड विंडो या स्क्वायर ऑफ जिसको कहेंगे अकाउंट सेटलमेंट के हिसाब से मैं टेम्पररी बुलिश हूँ। गोल्ड पे 62,300 के आसपास बाई किया जा सकता है, 62,800 तक का लक्ष्य रहेगा। एक दो दिन का व्यू है ये। जो लोग सीरियस मनी जिसको कहेंगे या थोड़ा ब्रॉडर होराइजन है तो नए साल में काम करना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि अभी जो ट्रेडिंग बिहेवियर होगा वो सिग्नल कम और नॉइस ज़्यादा होगा।
में चांदी में क्या व्यू है बीरेन सर?
हेलो,
जी, आपसे ही सवाल था बीरेन सर, चांदी में क्या करें?
चांदी में भी थोड़ा बाउंस आएगा। रिस्क ऑन सेंटिमेंट जो स्पेशली चाइना से जो स्टिमुलस आ रहा है, कल तो शायद बड़ी बैंकों ने रेट कट भी किया डिपॉजिट रेट पे, तो लिक्विडिटी लगातार वहां से आ रही है। बट बेसिक जो बिग स्टोरी है वो ये है कि वहां सीवियर डिफ्लेशन है, क्योंकि सीपीआई नेगेटिव है, तो मेटल की तेजी का थोड़ा फायदा चांदी को मिलेगा, थोड़ा गोल्ड भी सपोर्ट करेगा। बट यहाँ भी बिग पिक्चर बेरिश है। शॉर्ट टर्म अगर किसी को ट्रेड करना है तो बाय साइड करना चाहिए।
बाई साइड की ट्रेडिंग की सलाह चांदी में भी आ रही है। नवनीत जी, आप बताइए गोल्ड और सिल्वर क्या करें आज?
में गोल्ड में थोड़ा सा पॉजिटिव रुझान देखा और उसके साथ साथ चांदी जो है थोड़ा सा आउटलायर जैसे बिहेव कर रहा है और थोड़ा सा ज्यादा पॉजिटिव दिखा रहा है कंपेयर टू गोल्ड। मुझे लगता है दोनों ही इसमें कल के जीडीपी आंकड़े के बावजूद अच्छी तेजी देखने मिल रही है और अगले 2-3 दिन ये मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। बीरेन भाई के साथ लार्जली एग्री करता हूं कि अगले 2-3 दिन थोड़ा सा पॉजिटिव रुख रह सकता है। 62,600 650 के आसपास आप गोल्ड बाय कर सकते हैं। 62,450 का आप स्टॉप लगाइए एंड 63 के ऊपर के टारगेट देखने मिल सकते हैं। साथ ही साथ चांदी में जो मोमेंटम है बेस मेटल का भी सपोर्ट मिल रहा है, प्लस गोल्ड भी पॉजिटिव दिखा रहा है, तो डबल वैमी है।
75,500 के आसपास बाय करने की रणनीति रहेगी। 75,100 का आप स्टॉप लगाए, 62,200 62,300 तक के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं।
ओके, चलिए गोल्ड और सिल्वर के बाद अब अखिलेश जी आप बताइए, आज इंट्राडे के लिए आप क्या सलाह दे रहे हैं गोल्ड सिल्वर में?
दोनों ही कॉन्ट्रैक्ट्स में मुझे लग रहा है ये जो मोमेंटम बना हुआ है back by fundamentals as well as technicals also, तो मुझे लग रहा है कि तेजी ही करके काम करना चाहिए। गोल्ड कॉमेक्स अगर स्पॉट रेफरेंस से बात करें तो मुझे लग रहा है कि इसका जो मोमेंटम है काफी बुलिश रहेगा जब तक ये जो भाव है $2040 के ऊपर क्लोज रहते हैं। और मुझे लग रहा है कि आने वाले सत्रों में ये 2075 से लेकर 2105 तक के लेवल्स भी हमको देखने को मिल सकते हैं। MCX में जो इमीडिएट टारगेट लग रहा है मुझे 63,300 के आसपास लग रहा है, तो हर घटे पे बाय का रिकमेंडेशन है। सिल्वर स्पेसिफिक बात करें तो yes, due to new year and थोड़ा सा कैप लग रहा है ड्यू टू बेस मेटल में भी इतना सपोर्ट नहीं बन पा रहा, बट मुझे लग रहा है कि यस मोमेंटम स्टिल बुलिश ही रहेगा और मैं सहमत हूँ। इसमें बाय करना चाहिए 62,500 के नीचे अगर भाव मिलते हैं तो 62,225 का इसमें स्टॉप लॉस रखिए। ग्रेजुअली ये भाव ट्रेडिंग पे सॉरी 75,500 के नीचे बाय करिए, 75,225 का स्टॉप लॉस रखिए। ग्रेजुअली भाव 75,950 से लेकर 76,300 तक की रेंज में आज देखने को मिलने चाहिए। तो बाय ऑन डिप्स का रिकमेंडेड है प्रीशियस मेटल्स में।
ओके, बाई ऑन डिप में की स्ट्रेटजी के साथ आप यहां पर काम कर सकते हैं। और चांदी की जो कॉल है 75,475 पर खरीदारी की सलाह, 76,300 तक जा सकती है चांदी। भूपेश जी आप क्या सलाह देंगे गोल्ड सिल्वर में?
जी नमस्कार सर। चांदी में मैं चार्ट का स्ट्रक्चर अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है और मैं ऐसे कहूंगा कि चांदी आज के हाई क्रॉस करती है तब चांदी में एंट्री करनी चाहिए और जब हाई क्रॉस करने के बाद इसके स्टॉप लॉस 75,600 के नीचे का रहेगा। अपसाइड में 76,500 से 77,300 के लक्ष्य संभावित रहेंगे। अन्यथा बाजार में नीचे में अगर हाई क्रॉस नहीं होता तो बाजार नीचे में 75,100 की भी संभावना अधिक रहेगी।